नमस्कार दोस्तों, मेरे पाम रेडिंग चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है। इनका कोशन इस प्रकार है, वर्तमान समय में इनका विपार है, ठीक ठाक चल रहा है, आगे के जिन्दगी के विशा में जानना चाहते हैं, आज अपने जिन्दगी पर है जो भी है बहुत कस्ट सहके हैं, तो आगे सुख में जिन्दगी की उमीद रख रहे हैं, और ये समर्पित हैं किसी भी चीज में बड़ी सफलता पाने हैं तू और जिस भी प्रकार का ये विपार कर रहे हैं उसमें जी जान से लगे हुए हैं मैं आगे डिस्कुशन करता हूँ कि इनके हाथ पर कैसे तरक्की के योग है और इनकी हैतली कैसी है और यही जानना चाहते कि आगे एक करूर पती यारपती बन सकते हैं अधवा नहीं है तो आप बिलकुल बेचिंता ना करें आपके सारे ही प्रशनों को मैं गहराई बताने का और समझाने का प्रयास करूँगा तो वीडियो बहुत से एक्सपेक्ट से महतपून है क्योंकि जो भी विक्ति उपने जिन्दगी पर कुछ करना चाहते है और उसके लिए प्रयासरत है जो भी विक्ति उनके लिए भी ये विडियो महतपून है क्योंकि अगर उन अगर आपके हाथ पर होती है जो आपको धनवान मना सकती है तो आप धनवान बनेंगे और इनके हाथ पर एक चमतकारी अवस्था है एक चमतकारी फिश शाइन है जो कि exactly सूरी परवत सूरी रेका के साथ है जिसके फल स्वरूप जातक जिन्दगी परना बहुत ज़्यादा प गैरेंटी है तो जो भी वेक्ति इस वीडियो को देख रहे है और अपने जिन्दगी पर कुछ बड़ा मुकाम हासिर करना चाहते है उन सभी के लिए ये वीडियो महतपून है क्या पता उनके हाथ पर ये अवस्था हो और उनको आज तक कोई बताने वाला ना मिला हो या फ चिन बन रहा है तो ये है वो चिन क्या आप पर से देखे ऐसे करके ये बहुत जबरदस फिश्टाइन एक बहुत अधबुस सी दिखने वाली फिश्टाइन जो की जातक को करुर पती बना सकती है जो जातक को करुर पती बना सकती है गजब का फिश्टाइन है और इसी के सा इसके बाद अपने गुन के दम पर कमाते है अपने टैलेंट के दम पर कमाते है इनको विसेज कोई सपोर्ट नहीं मिला होता है यह अपड़े दम पर बहुत ज़्यादा पैसा कमाते है यह फिश्चाइन इस बात का परचकरा रहे है तो मैं आगे बताओंगा कब इसके एक्ट स्टिविटी से तो आप करूर पती नहीं बन सकते है इसके उपरायां तो और भी चीज़े आपके एतले पर होनी चाहिए इनके हाथ पर ना 36 में वर्स के बाद ना बागगे रेखा कुछ जादा ही अदबुत है आगे भी बागगे रेखा चल रही है जो कि बहुत जबर्द जाता है जो कि extreme valuable भागे रेखा के रूप से देखी जा सकती है बहुत जबर्द श्यादार भागे रेखा के रूप से इसका count किया जा सकता है इसके उपराया दिखने वाली इनकी जीवन रेखा और जीवन रेखा इनकी वाकिय लाजबाब है जब जीवन रेखा पर distractions कम हो य ये होता distractions की रेखा, ये होती राहू रेखा, ये जब कम हो जीवन रेखा पर, तो जीवन रेखा तो ऐसे बहुत महतपूर रेखा बन जाती है, चुकि जीवन रेखा से आपके जिंदगी के हम ups and downs को देखते हैं, साथी साथ जिंदगी पर कितने तरक्किवान आप होते हैं, इ ये जीवन रेखा को जादा ही अदबुत अवस्था में दिखरी इनके हाथ पर, और सुर्वाती दौर से भी बागी रेखा थी, लेकिन बहुत फलित नहीं थी, एक वेपार की रेखा हाथ पर बन रही है, जो की बहुत इच्छा माना जाएगा, फिलाल ये यहाँ पर ऐसे गई है, फिर ये आगे बड़ी है, तो ये बन भी सकती है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन ये पॉस्टिव इंडिकेसंस है, जीवन रेखा पर एक समय के बाद कुछ प्रगती के योग है, स्लाइटली है, ठीक है, बहुत गरबर भी नहीं है, जुपिटर पर एक आकरती भी बनते में ज़र आ रही है, जो कि कम्प्रीटली अभी नहीं बनी है, लेकिन ये जरूर बन जाएगी आने वाले समय में, इसके उपराद अगर मैं देखूं, तो बुद्ध पर खड़ी रेखा है, ये जातक को बताती है, बहुत जद देज होते हैं, रेखाएं कम हैं, तो जब रेखाएं हाथ पर कम हो, तो मुख्य रेखाएं पर विचार कर लो, अगर मुख्य रेखाएं के साथ कोई अदभूत अवस्था बन गई, फिस्टो मा करती, स्टार नुमा करती, स्क्वाइर नुमा करती, ट्रेंगल नुमा करती, तो आपको ये ज़्याद धन पारे ग्रह अधभुत कंडिशन्स में है, बहुत ही अच्छे कंडिशन्स में है, शुक्र बहुत जबरदस्त है, दोनों मंगल बहुत कमाल है, चद्रमा काफी बढ़िया दिकरास और मरकरी भी अच्छी ब्रश्पती भी ठीक है, मतलब मैक्सिमम ब्लैनेट्स इनके बड़े कंडिशन्स में है, और जब ग्रह किसी भी व्यक्ति के हाथ पर अच्छे होना, तो फिर यह आप समझना, यह लाइन्स अगर कम भी रहे, तो कोई विसे दिक्कत वाली बात नहीं है, ऐसे व्यक्ति जिन्दगी पर जादा ही पैसा कमाते हैं, यह इस बात की गैरेंटी को बत होने पर सुगंद वाली बात होती है, कहां करूर पती और अरपती में थोड़ा डिफरेंस होता है, वैसे ही, प्रेंट्स के साथ साथ अगर लाइन्स और इंडिकेशन्स अच्छे हो जाना, तो जातक पैसा कमाते दिर नहीं करते हैं, जातक के जिन्दगी पर पैसा आते दि क्योंकि positivity डेफिनिटली आपके हाथ पर रहती है, और साथी साथ negativity भी रहती है, तो हमें negative चीजों को भी समझना और देखना बहुत जुरूरी होता है, अगर आपने अपने negativity पर वचार नहीं किया, तो कहीं न कहीं आप पूरे predictions को नहीं पाएंगे, क्योंकि फिर आपको स्ट्रेंथ में नहीं आई है, तो जब बुद्रे का बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ में ना आए, तो इसका अर्थ है कि आपके पास अभी बहुत ज़्यादा पैसा नहीं आया है, अभी कुछ losses को ही बता रहा है, चुकि 35 वर्स की आयू है, अमें इस बात को कैसे भूल सकते कि 35 वर्स तक कमाने कैस तो होता है, ये 22-30 क्यायों के बाद, अगर आपने नहीं कमाया है, तब ही तो ये बुद्रेका मुझे बहुत विजिबल नहीं दिख रही, और फिर जब मैंने बुद्रेका के साथ-साथ भाग गिरेका को देखा, तो मुझे शुरवाती दोर से बहुत जादा सक्रिय नहीं दिखी, ऐसा मुझे बिलकुल भी नहीं दिखा, कि आगे की बाग गिरेका बहुत अदबुत है या बहुत सक्रिय हैं, जब तक आपकी बाग गिरेका बहुत सक्रिय ना हो, तब तक आप जिन्दगी पर जादा पैसा नहीं कमा सकते, क्योंकि बा आपके हाथ पर भाग ये रेखा नहीं है, चाहे उसकी वसा कुछ भी हो, किसी भी कारणवश भाग ये रेखा नहीं हो सकती है, कुडले के किसी दोशेतों, या फर और भी बहुत से रीजन्स होते हैं, उसे रीजन्स कास तक पता नहीं चला है, क्योंकि ये एक नैचरल चीज है, ये ना मैंने बनाया है, ना आपने बनाया है, आपकी हाथ की रेखाएं जो है ये एक नैचरल है, आपकी हाथ की रेखाओं कभी आपने वचार किया, कि आपके हाथ पर रेखाएं बनती क्यों है, सब कोई अर्थ होगा, बेशक हर्थ है बहुत बरा आर्थ है तो यह नैचरल चीज है इसमें किसी का involvement नहीं है इसमें किसी का interference नहीं है तो मैं इस बात को नहीं बता सकता कि भाग्य रेखा क्यों नहीं है लेकिन जिस भी वेक्ति के हाथ पर भाग्य रेखा मुझे नहीं दिखी है उनके जिन्दगी पर कोई बहुत बड़ा सक्सेस भी नहीं दिखा है हाँ जब से उनकी भाग्य रेखा सक्सेस सक्क्रिय हुई है तब के बाद तो उनको कोई रोकने वाला नहीं है वो बहुत आगे बढ़ते हैं बहुत पैसा कमाते हैं तो इनके हाथ पर सुरुबाती दोर से भाग्य रेका सक्क्रिय नहीं थी भाग्य रेका जरूर थी एक moment केस के बाद कुछ ना कुछ initial सक्सेस को जरूर बता रही थी कुछ आंसिक धनलाव को जरूर बता रही थी लेकिन बहुत सक्रिय ना होने के वाज़ा से इस दब आगे रेखा का अदबुद पर जिन्दगी पर नहीं आ पाता है जो इनको फल मिलना चाहिए धन कमाई है तू खैर ये एक negativity थी और थोड़ी negativity बुद रेखा वे थी तो वो तो समानी है इसका जैसे जैसे आप पैसा कमाने लगेंगे चुकि आपका समय आने वाला है तो फिर आप जिन्दगी पर आगे फिर आपकी बुद रेखा दिखने लगेगी इसके उपराद जीवन रेखा पर कुछ आयू में राहू रेखा थी लेकिन इसको बहुत ज़दा negative योग में consider नहीं करना चाहेंगे क्योंकि ये बहुत ज़दा negative मुझे दिख भी नहीं रहा है इसलिए मैं इसको बहुत ज़दा negative योग में बेलकुल भी consider नहीं करना चाहूँगा हा लेकिन राहू ने खा अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर रहे तो कही नहीं जिन्दगे पर अपस्टेगल और समस्याओं को जरूर बताती और समझाती है इस बात को आप अपने दिमाग में लेकर जरूर चले इस बात को mind में लेकर जरूर चले आप चलो जी, ये चीज़ आपने देख लिया ये तो हो गई इनकी बात इनकी positive बात हो गई, negative बात हो अब भी इनके प्रशन पर चलते हैं आगी की जिन्दगी क्या सी रहेगी इस विशे पर इनको जानना और समझना है तो उसके लिए आपके फिश के कफल आने वाले है और आप क्या करूरपती बन सकते हैं इस बात का मैं परशे कराता हूँ जो भी विक्ति इस वीडियो का इंचदार कर रहे हैं और फिश नुमा आकरती कफल जानना चाह रहे हैं उसके लिए खास करके वेट कर रहे हैं उनके लिए वीडियो महातपूर है योगि अभी मैं उस बात को बताने का और समझाने का कोशिश करूँगा तो ये फिश आप देखो हिर्दा रेखा से नीचे बनी है कम्प्रीटली दिख रहा है मुझे और अभी 35 वर्षकीर क्या योँ हो चुकी है और ये सूरी रेखा थोड़ी आगे बढ़ी है अगर मैं सूरी रेखा के जगह को भाग्य रेखा से अगर मैं तो लात्मा के दिस्ट्रिकों से देखूँ तो सूरी रेखा का ये एज जो है न भाग्य रेखा के लगबग 38 में 60 के आसपास आ रहा है अगर मैं थोड़ा और गहराई से देखू तो लगबग 49 तो इस फिश का फल आपको चुकी भाग्य रेखा का फल 36 के बाद सक्रिये है फिश का फल सूरी रेखा से ये बल लेके आ रहा है फिश या बल दे रहा है सूरी रेखा को दोनों एकी बात है तो ये आपका फल 49 में 60 कायू से व्रिहत पैमाने पर दिखेगा और फिश के लिए कंसेप्ट है जब से ये बन जब से इसके फल आते है लेकिन जहां तक सूरी रेखा होती अगर सूरी रेखा बड़ी होती तो 36 वर्स से आता और बड़ी होती तो महज 28 वर्स कायू से आ सकता था तो ये आपके proper फल आपके 13 वर्स कायू से आपको दिखेगा और 36 वर्स कायू के बाद से आपकी बागे रेखा बहुत सक्री है जिसका आपको फल मिलेगा अब ये fish उस समय तक रहेगा आथवा नहीं रहेगा और सूरी देखा को strong करने है तो एक बार कुंडली का अध्यन जरूर करना चाहिए कुंडली का अध्यन कराने के बाद चीजे और clear हो जाते हैं इसके लिए को सार्थक उपाई किये जा सकते हैं कि सूरी आपका योग कारक होगा तभी ये fish बना है और अगर इसमें बल नहीं होगा तो आप इसमें उपाई करके बल दे सकते हैं जिससे आप और ज़दा जिंदगी पत रखी करें ये एक concept की बात है अगर आपके ग्रहों में किसी कारण वश्बल नहीं होता है वो degree wise measurement होता है किसी जातक के कुणली में तो उसे उस ग्रहों के science के भी बहुत इच्छे फल नहीं आपाते हैं जो इस ग्रहों पर अवस्थित होते हैं तो इसके ये तो आप कुणली का दिर करा आसे और भी चीजों पर और भी महतपून चीजों पर विचार करना जरूर चाहूंगा तो इनके questions थे आगे की जिन्दगी तो देखिए आप independent रहें बच्पन से ही महस 18-19 वर्स के उसे आप independent हो गये हैं कुछ आपकी progress time थी जो जिन्दगी पर तरक्की को बता और समझा आप था तो थोड़े struggles life के early age में रहते हैं इसके उपरांत आपकी 18-19 वर्स से इंडिपेंडनसी थे एक 20 में वर्स में कोई दिक्कत भी था आगे की जीवन ड्रेका बढ़ी अच्छी एक तरक्की का योग लगबग 25 वर्स के आयू में था तो 25 वर्स में कोई तरक्की आपन बने थे फिर लगबग आपके एक यहां पर देखो 36-35 के आसपास एक विपरीत पसिती का योग बने हैं यह राहू रेका को मैं कंसिडर नहीं करूंगा फिर यहां पर से 37-30 के आसपास एक तरक्की के योग भी आपके तलिपर है उसके उपरां तेक आपके विप इसके ये मुझे बहुत जबर्दस बहुत है कुछ यात्रा के योग है जब यहां जीबंड रहा है ना तो जीबंड रहा हैं को भूल जाईए क्योंकि यह आपके पास जिंदगी को बताती है लेकर किसी विक्ती के जिंदगी स्मूथ रहती है तो उनके पास करोड़ों भी रहता है किसी की जन्दगी स्मूथ रहती है उसके पार लाखों भी रहता है उस चीज का परिचे आपकी बाग्य रेखा और इंडिकेशन्स बता देगी तो आगे आप पैसा कमाने वाले हो चुकि आगे की भागे रेका आपकी बहुत प्रबल है फिश्णो माकरती है ये जातक के जंदगी पर धनलाव को जरूर बताती है जातक के जंदगी पर धन इनकम को जरूर बताती है तो ये तो हो गई बात इनके जीवन रेका से इनके जो करक अते लिए जिन्दगी comfortability के साथ बीदती है उलाबी अते लिए धन को attract करती है जब भी भी पैसे गया हो शक्ता हो कहीने कहीसे जाता के पास धन जरूर से आ जाता है जरूर से आ जाता है एक जबरदस थम्ब है strong इक्षा शक्ती एक line अपने जिन्दगी पर जो भी रहत अपने दम पर रहते हैं डिजायर्स के पर अच्छे योग है विक्ति काफी महातमाकाची यह मोल नहीं है इसको मोल मत समझिएगा कुछ आपके square है जो की काफी महातमाकाची नीचर को बताती भी है और strict personality होती है जो भी चीज आप जिन्दगी पर ठानते है कि मुझे यह करना है उस चीज को आप जरूर से करते हैं एक जबरदस्थ थंब है तो एक जबरदस्त विक्तितुं का परचकराता है ऐसे विक्तियों का जातकों का जानदार विक्तित वो होता है समझदारी के लोब काफे अच्छी वेक्ति बहुत समझदार है फिंगर पर खड़ी रेखा है तो इंसान दिल के बहुत अच्छे प्योर हट्ट है इमानदार वेक्ति है जो भी करना है बस ये करते हैं और दिल के प्योर है मतलब दूसरे के लिए हमेशा अच्छा ही सोचते है ये चोटी बड़ी इंसान काफी हिम्मति अच्छी दारमी कासता है सैटर्न फिंगर आपके बहनत को बताता है सूरी फिंगर हिम्मत को इंडिकेर करता है हिम्मती भी है जल्दी गबराते नहीं अब गबराहट तो एक आक समय आ जाए तो आ जाए लेकिन ऐसे विक्ति ज़्यादा हिम्मती ही रहते है अगर मैं आगे देखूं तो जुपिटर पर एक स्क्वाइर और एक आपके क्रॉस जैसी आकिरती महतपून चिन कुछ आपके परुपकारी लाइन से जातक परुपकारी है एक समय के बाद द्रश्पती अच्छी है जो कि महज 30 वर्स के आयों के बाद बहुत ही अच्छी कंडिशन्स में है जिंदगी पर स्टैविलिटी को बता रही है 36 वर्स के बाद ज्यादा इस्टैविलिटी को ये स्क्वाइर बता रहा है या फिर क्या हो 36 वर्स तक स्टैविलिटी को बता रहा है कुछ दोगे के योग थे जातक की जिंदगी पर वो मिल सकता है के केर करना माइन रेका भजबर्दस है इंसान दिमाग के बहुत तेज है कुछ ट्रैंगल से जो नेगटिविटी को दूर कर रही है हिर्दा रेका भी बहुत शानदार तो मस्तिक्स रेका हिर्दा रेका ये तो बहुत अदबुत है पिष्णो योग का फॉर्मेशन उटिन को फॉलो करने वाले है कुछ तर्बुज है जो की मल्टिपल प्रॉपर्टी के सुख को तो बता ही रहा है यहाँ पर से एक स्कॉाइर भी है जो महें 40 वर्स के आईउ के बात है तो यह भी आपके मल्टिपल प्रॉपर्टी के सुख को बता रहा है बैलन्स काफी अच्छा है दिल दिमाग के बहुत तंद्रोस दिविक्ति हैं आप नोट आउट और माइंड रेका हिर्दा रेका ना इनके ज़दा ही खतरनाक है बहुत ही अदबद बहुत दिमाग तेज है आपका यह आसे दबाव है तो विक्ति मैनती है बागे रेका बहुत जवर्दास है जिन्दगी के लास्ट के तो बागे का पूरा साथ पूरा विकास लाइन ओफ एजुकेशन कमाल का है जातक बहुत तेज होते हैं दिमाग के बहुत तेज जवर्दास सूरी रेका एक फिश्णुमा आकरती के साथ यह आपको करूरपती बना देगी यह आपको करूरपती बना देगी महस चालिस वरस्त की आयू के बाद कुछ आपके ट्राइंगल से हैं जो कही न कहीं आपके जिंदगी पर प्रापटी के सुख को 40-45 के आयू के बाद भी बता रहे हैं दिमाग तो बहुत तेज़े जंगल में छोड़ दो पैसा कमाल लेंगे इतना दिमाग तेज है सनमर के अच्छा है बुद्धिवेक से कार करते हैं जिंदगी पर आगे बनने का मिशा उम्मीद रखते हैं दोनों मंगल बहुत जबरदस, हाईली एनर्जी परकार का सन्दय नहीं मनें जबरदस, जमी से जुरावा कार कर लो, प्लॉटिंग कर लो, लोगों से जुरावा कार कर लो, धनलाव तो होना ही है जबरदस चंदर्मा है आपकी चंदर से ये रेखा गई है तो आटिस्टिक कॉलिटी के विक्ति है पैसा फ्लो अच्छा रहता है लोगों जो जुर वे कारे में सफलता की उम्मीद को बताता है बागे रेखा बहुत ही अच्छी नहीं में मानोंगा लेकिन ठीक थी या 28 वर्स के बाद थोड़ी ठीक थी बुद्धर रेखा भी और विजिबिलिटी के साथ बनी बन जाएगी तो और बढ़ी अफल देगा बिसनस में दानलाब कराएगा मनी ट्राइगल फिलाल अभी नहीं बन पाए 36 वर्स के बाद बागे रेखा बहुत ही अच्छी है जिंदगी के लास्त तक तो पैसा तो कमाने वाले हो बाई साथ पैसा कमाने वाले हो जबरदस आपकी जीवन रेका आयो दिरगायो नहीं संदे दिरगायो होते है ऐसे फिक्ति जबरदस जीवन रेका है कुछ टेंसंस के लाइने कभी कबार चिंटा करते कभी कबार बाकी मंगल प्रबल है फिर तो ईश्वर पर वरोसा होता है और इंसान अपने प्राक्रम के दम पर चिंदा करना छोड़ देता मंगल इतना बढ़िया बेहतरीन है लगजरी सुक के प्रापर लाइन्स वो तो मिलेगा तोला स्ट्रेस रहा है सुरवाती दोर में तोला स्ट्रेस के लाइन जरूर है बाकी मनी मैजमेन प्रबल था जातक कि जिन्दगी पर पैसा आता ही इस बात का गेराई पुर्वक परिचे करा रही है शुक्र बहुत बढ़िया है शादी के बाद भाग होते हैं इनकी धर्म पत्नी इनके लिए लक्ष्मी का रूप होती है मंगल भी बहुत बढ़िया एनरजिटिक तो आप हैं कुछ जंदगी पर बहुत बढ़ा मुकाम आस अगर आपको हमारे विड़े पसंद है लाइक कर दे कमेंट कर दे सब्सक्राइब करते हैं विक्ति का दुर्प से मैं सहस्त्रे का निकांके साही जानकारी पाना चाहते हैं हमारा वॉट्सप नमर डिसकर से नहीं लेगा लेकर आप संपर कर सकते हैं धन्यवाद